Hello friend, this is Paritosh और आप देख रहे हैं I speak about money. Money never settles in one asset class, it moves from one asset to another asset. कभी आपको लगेगा equity का एक्सपोजर बहुत ज़्यादा हो चुका है आपके पोर्टफोलियो में या बहुत ज़्यादा उसका वैल्यूएशंस हो चुका है, तो ये थोड़ा सा पैसा प्रॉफिट बुक करना चाहिए और debt में रखना चाहिए, क्योंकि रिस्क नहीं लेना चाहता मैं। लाइक जैसे कि 2020 उस समय मार्केट कोविड नाइन्टीन के बाद काफ़ी करेक्शन होने के बाद मार्केट के वैल्यूएशंस काफ़ी कम थे और 2021 में आपने रैली देखी तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स कमाए equity में। लेकिन 2021 में 21 के बाद से जो एक मार्केट रैली देखी हमने रिसेंटली, जो लास्ट रिसेंटली रैली देखी उसमें मार्केट के वैल्यूएशंस बहुत ऊपर हो गए थे, तो आपको लगा होगा कि यार इस समय तो equity के वैल्यूएशंस बहुत ज़्यादा है, तो ये अब हमें थोड़ा सा पैसा debt में रखना चाहिए क्योंकि उसके बाद मार्केट गिरा है। लेकिन अभी दोबारा आपको ऐसा लगेगा कि हाँ अभी मार्केट 16,000 के आसपास है तो अभी हमें दोबारा equity में रखना चाहिए। तो equity इन्वेस्टर्स अपनी रिस्क एपेटाइट के हिसाब से, अपनी जरूरत के हिसाब से equity से debt और debt से equity पैसा रीएलोकेट करता रहता है, अपना एसेट्स को रीएलोकेट करता रहता है। और ये कहावत भी है कि no one fund can be a one, one size fit for all option, यानी कोई भी ऐसा फंड नहीं है कि वो हर किसी इन्वेस्टर्स के लिए है। मान लीजिए अगर एक मैं कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हूँ और मुझे रिस्क नहीं लेना अपने पैसे पे, या मैं रिटायर्ड हूँ या मैं सिक्सटी ईयर्स की एज में हूँ, मैं रिस्क नहीं लेना चाहता, तो मेरे लिए debt फंड ज़्यादा बेटर ऑप्शन होंगे। यानी मेरा जो ज़्यादातर एक्सपोजर है वो फंड्स का, वो मेरा उस समय debt में होना चाहिए, या मार्केट के वैल्यूएशंस बहुत ऊपर है तो वो debt में होना चाहिए। और दूसरी जगह अगर मान लीजिए मेरे पास I have a long time, मेरे पास लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल गोल के लिए मैंने अपना इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, दस पंद्रह साल के लिए मैं होल्ड कर सकता हूँ और मैं एग्रेसिवली equity में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, तो I can put my money in equity as well. मैं सेवेंटी परसेंट एट्टी परसेंट equity में रख सकता हूँ, debt में कम रखूंगा। तो इन्वेस्टर अपने रिस्क appetite के हिसाब से अपने फंड्स को चूज करता है। हालांकि there are some funds, there are some category that capture this movement very beautifully, मतलब इस मार्केट के मूवमेंट्स को काफी uh, अच्छे तरीके से कैपिटलाइज करता है। मैं जिस कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, जिस फंड्स के बारे में बात कर रहा हूँ, वो है balanced advantage fund. तो चलो पहले ये समझते हैं कि what is the balanced advantage fund और how do they work. तो balanced advantage fund होते क्या है? Balanced advantage fund आपके एक equity फंड की कैटेगरी है जहां पे आप जो भी पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो, फंड मैनेजर आपका पैसा equity या debt दोनों में रखता है और उसको जब भी मार्केट के वैल्यूएशन के हिसाब से, मार्केट की समझ के हिसाब से, उसकी एक्सपर्टीज के हिसाब से आपके पैसे को रीएलोकेट करता रहता है। यानी जब उसको लगता है कि मार्केट का वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा है और उस समय पैसा आपका ज़्यादातर equity में नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा एक्सपोजर debt में होना चाहिए, तो वो ऑटोमेटिकली आपके पैसे को debt में रीएलोकेट कर देगा। उसको लगता है कि जब फंड मैनेजर को या उसकी एक्सपर्टीज बोलती है कि इस समय आपका ज़्यादातर पैसा equity में होना चाहिए, तो वो आपके पैसे को ज़्यादातर equity में रीएलोकेट कर देगा। तो ये जो प्रोसेस है ये ऑटोमेटिकली रीएलोकेट होती रहती है। मतलब यहाँ पे you don't need to worry कि मुझे कब equity में रखना है, कब debt में रखना है और equity से कब निकालना है और कब debt से निकालना है। ये सारी चीजें, ये सारी प्रोसेस ऑटोमेट होती है Balanced Advantage Fund में। इसके अलावा एक और एडवांटेज है that you don't need to pay any exit load when you are shifting your money from equity से debt और debt टू equity. भाई मान लीजिए इस समय अगर आपको लगता है कि इस समय मेरे को जितना भी एक्सपोजर है equity में नहीं होना चाहिए, वो मैं debt में मूव करना चाहिए क्योंकि मैं रिस्क नहीं लेना चाहता अपनी कैपिटल पे। तो अगर आप अपने पैसे को equity से विड्रॉ करोगे और debt में रखोगे तो आपको एग्जिट लोड लगता है, टैक्सेस भी लगता है इवन, क्योंकि आपका जो भी कैपिटल गेन जनरेट होगा उस पर टैक्सेस पे लगेगा, टैक्सेस पे करना पड़ेगा, चाहे वो शॉर्ट टर्म हो चाहे वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो। इसी तरीके से आपको अगर मार्केट लगता है कि मार्केट के वैल्यूएशन काफी नीचे है, जैसे ही अभी अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है लॉन्ग टर्म के लिए सोलह हजार के करीब का मार्केट चल रहा है और आपको लगता है कि debt से सारा पैसा निकाल के equity में रखना है या, या सिक्सटी परसेंट या सेवेंटी परसेंट आपकी जरूरत के हिसाब से मुझे एक्सपोजर मूव करना चाहिए, तो अगर आप debt से पैसा निकालोगे तो debt का एग्जिट लोड लगेगा। तो इस तरीके से इसका सबसे बड़ा एडवांटेज Balanced Advantage Fund का यह है कि यहाँ पे ये जो सारी प्रोसेस मैं बता रहा हूँ कि पैसे को जो रीएलोकेट करने का प्रोसेस है ये ऑटोमेट होता है एंड यहाँ पे इस प्रोसेस में you don't need to pay any exit load fee. Fund manager खुद से अपनी एक्सपर्टीज के हिसाब के, मार्केट के वैल्यूएशन के हिसाब से, उनके जो भी बेसिकली उनके जो भी पोर्टफोलियो बना हुआ है, उनका जो भी एक आ, उनका एक तैयार मॉडल फ्रेमवर्क है, जिस फ्रेमवर्क पे वो काम कर रहे हैं उस फ्रेमवर्क के हिसाब से वो आप मार्केट के वैल्यूएशन के हिसाब से आपके पैसे को equity से debt और debt से debt से equity ऑटोमेट मूव करते रहते हैं। तो यहाँ पे आपको कोई एग्जिट लोड पे करने की जरूरत नहीं होती। वेल्थ क्रिएशन के लिए volatility is the essence. When you investing your money for a very long period of time in equity, you have to face volatility. You can't avoid. आप वॉलेटिलिटी को अवॉइड नहीं कर सकते। वेल्थ क्रिएशन के लिए वॉलेटिलिटी इज द एसेंस, ये जरूरी है। आ, इसके काफी सारे फैक्टर्स हो सकते हैं कि वॉलेटिलिटी मार्केट में है क्यों। जैसे हमने अभी देखा कि आरबीआई ने रेपो रेट्स कट करे, आ, पहले फोर्टी, फोर्टी बेसिक पॉइंट्स बढ़ाए, फिर फिफ्टी बेसिक पॉइंट्स बढ़ाए, four point nine zero percent repo rates हो गए। फिर साथ ही में फेडरल ने भी अपने इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा दिए, जिसकी वजह से मार्केट में, ग्लोबल मार्केट में वॉलेटिलिटी थी। रुपी भी डेप्रिसिएशन हो रहा था, रशिया एंड यूक्रेन का वो चल रहा है, उसकी वजह से ग्लोबल मार्केट में वॉलेटिलिटी है, फूड इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। रीजंस बहुत सारे हो सकते हैं। और जब इस तरीके के वॉलेटिलिटी हम अपने पोर्टफोलियो पे देखते हैं तो we take uninformed decisions for with our investments. तो यहाँ पे जो एक कैटेगरी है, जो फंड्स है, जो आपकी हेल्प करता है and it remove this psychological barrier and that is the balance advantage funds. Because balance advantage fund, fund manager अपनी, अपनी एक्सपर्टीज के हिसाब से, जिसको नॉलेज है, जिसको मार्केट की ज़्यादा अच्छे से समझ है, हमसे ज़्यादा अच्छे से समझ है, वो अपनी एक्सपर्टीज के हिसाब से आपके पैसे को equity से debt और debt से equity ऑटोमेटिकली रीएलोकेट करता रहता है। तो यहाँ पे आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है कि नहीं मेरा equity का वैल्यूएशन बहुत ज्यादा है, इस समय मुझे debt में मूव कर लेना चाहिए क्योंकि यूक्रेन और रशिया का वॉर चल रहा है, या मेरे को इस समय उठा के पैसा debt से equity में मूव कर देना चाहिए क्योंकि आने वाले टाइम पर मुझे अच्छे खासे रिटर्न्स मिल जाएंगे। ये सारी जिम्मेदारी आप फंड मैनेजर के कंधों पे देते हो एंड then उसकी एक्सपर्टीज के हिसाब से, उसके पोर्टफोलियो के फ्रेमवर्क के हिसाब से वो आपके पैसे को ऑटोमेटिकली रीएलोकेट करता रहता है। अब अगर आप ये समझना चाहते हो कि अभी जो रिसेंटली मार्केट करेक्शन हुए हैं, how this category balance advantage funds help to the investors, तो let me give an example. So let's take the example of the, uh, of the fund, uh, in the same category, uh, Axis Balance Advantage. Uh, you would have noticed कि जनवरी से मार्च के अगर पीरियड की बात करें तो निफ्टी करेक्शन की बात करें तो निफ्टी तकरीबन माइनस एट पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास का करेक्ट हुआ था और अप्रैल से लेके, अ, आपके इस वाले पर्टिकुलर पीरियड में तकरीबन बारह परसेंट से ज़्यादा का करेक्शन हुआ था। वहीं अगर Balanced Advantage Fund के परफॉर्मेंस की बात करें तो इकतीस दिसंबर से सात मार्च तक की बात करें तो निफ्टी फिफ्टी में जैसे मैंने बताया कि minus eight six point six zero percent के आसपास का नेगेटिव रिटर्न्स परफॉर्मेंस रहा आपका, लेकिन Balanced Advantage Fund में ये minus six point two zero percent रहा। तो अगर आप आउट परफॉर्मेंस की बात करें तो देखेंगे कि two forty, two forty basic points हमने, अ, बैलेंस एडवांटेज कैटेगरी में ज़्यादा रिटर्न्स कमाए। अ, वहीं, अ, जो कि मैं axis balanced advantage fund का आपको एग्जांपल दे रहा हूं, तो axis बैलेंस एडवांटेज में in this particular period of time जो आपका equity का एक्सपोजर था, जैसे मैंने बताया कि जब मार्केट का वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा होगा या मार्केट करेक्शन हो रहा होगा तो आपका जो एक्सपोजर है वो equity में कम होगा, debt में कम होगा, debt में ज़्यादा होगा। तो उस समय जो आपका equity का एक्सपोजर था वो था forty five point one percent के आसपास का। फिर पांच अप्रैल से लेके सोलह मई तक की बात करें तो निफ्टी फिफ्टी की जो परफॉर्मेंस थी वो थी minus eleven point eight zero percent के आसपास। Balanced Advantage Fund की परफॉर्मेंस जो थी, अ, आपके axis balanced advantage fund की जो परफॉर्मेंस थी वो थी आपकी minus five point eight zero percent के आसपास। जो एवरेज equity एक्सपोजर था पोर्टफोलियो का वो था फोर्टी वन परसेंट, यानी ओवरऑल जो आउट परफॉर्मेंस की बात करते हैं अगर आप निफ्टी फिफ-, निफ्टी, अ, फिफ्टी से कंपैरिजन करते हो तो आप देखेंगे कि six hundred basic points extra returns हमने Balanced Advantage Fund में, इस Balanced Advantage Fund में अर्न करे हैं। तो यही है आपके Balanced Advantage Fund का सबसे बड़ा मेजरली बेनिफिट कि as per the market condition fund manager आपके पैसे को equity से debt और debt से equity ऑटोमेटिकली उसकी समझ के हिसाब से, उसकी मार्केट की समझ के हिसाब से, एक्सपर्टीज के हिसाब से रीएलोकेट करता रहता है। मुझे लगता है कि अब आपको काफी हद तक ये समझ में आ गया होगा कि Balanced Advantage Fund as a category किस तरीके से आपके पोर्टफोलियो पे हेल्प करता है। तो अगर आप भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल गोल को अपने इन्वेस्टमेंट से अलाइन करना चाहते हो, तो मुझे लगता है Balanced Advantage Funds, Balanced Advantage category एक काफी अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके investments के लिए।
अगर आपको equity मार्केट की समझ है या नहीं है, यहाँ पे ये आपको इस तरीके की प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है कि कितना मैं equity में रखूं, कितना मैं debt में रखूं। फंड मैनेजर अपनी समझ के हिसाब से, अपनी एक्सपर्टीज के हिसाब से equity से debt और debt से रीएलोकेट करता रहता है। और जैसा मैंने एडवांटेज बताया, ये जो एसेट रीएलोकेशन का जो प्रोसेस है, इसमें ना ही आपको एग्जिट लोड लगता है और ना ही आप प्रॉफिट बुक कर रहे हो, यहाँ पे ऑटोमेटिकली प्रॉफिट बुक कर रहे हो, लेकिन इसकी वजह से आपको टैक्स भी नहीं पे करना पड़ेगा। अदरवाइज ये आप खुद से मैनुअली प्रोसेस करते हो या मैनुअली करते हो तो you need to pay the exit load as well as जो भी कैपिटल गेन बनेगा शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म, वो उस पर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सारी प्रोसेस ऑटोमेट हो जाती है। अगर आप भी Balanced Advantage fund में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, उसके बारे में और डिटेल में पढ़ना चाहते हो और Axis Balanced Advantage fund के बारे में और जानना चाहते हो, तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, एक बार जरूर जाके आप स्टडी कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही था। I hope इस वीडियो से काफी हेल्प मिलेंगी और अगर किसी भी तरीके से आपको इस वीडियो से हेल्प मिली है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, लाइक जरूर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। हम इसी तरीके से पर्सनल फाइनेंस, इन्वेस्टमेंट और फाइनेंशियल प्लानिंग पे इस चैनल पे वीडियोस बनाते रहते हैं। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।